shaheen afridi Asia cup से बाहर, पाकिस्तान टीम को लगा बड़ा झटका, Replacement ढूंढना बड़ी चिंता। नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सभी का। वन इंडिया देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पवन तिवारी। पाकिस्तान की टीम को एशिया कप की शुरुआत से पहले एक बड़ा झटका लग चुका है। आपको बता दें कि पाकिस्तान की टीम का ऐलान किया गया तब स्क्वाड के अंदर तेज गेंदबाज शाहीन शाह अफरीदी को शामिल किया गया, लेकिन अब एशिया कप की शुरुआत से पहले जब टीम भारत के खिलाफ 28 अगस्त से एशिया कप का आगाज करेगी, उससे पहले टीम को एक बड़ा झटका लग गया और टीम के स्टार और साथ ही तेज गेंदबाज शाहीन शाह अफरीदी चोट के कारण बाहर हो गए। टीम को एक बड़ा झटका लग चुका है। इस बात की जानकारी भी खुद पाकिस्तान क्रिकेट ने दे दी है। पाकिस्तान क्रिकेट ने इसका आधिकारिक ऐलान भी कर दिया है कि शाहीन शाह अफरीदी एशिया कप से बाहर हो गए हैं और एशिया कप से पहले पाकिस्तान की टीम को एक बहुत बड़ा झटका लगा है। साथ ही कहीं ना कहीं माना जा रहा है कि भारत के लिए ये राहत की बात होगी, क्योंकि शाहीन शाह अफरीदी जब T20 world cup 2021 में पाकिस्तान और भारत के मुकाबले में गेंदबाजी के लिए उतरे थे, तब उन्होंने भारत के 3 बल्लेबाजों को आउट किया था, जिनमें कप्तान रोहित शर्मा, उस वक्त के कप्तान थे विराट कोहली, लेकिन अब के कप्तान रोहित शर्मा और साथ ही केएल राहुल भी शामिल थे। और 3-3 बल्लेबाजों को आउट करने के पीछे एक ही गेंदबाज था, नाम था शाहीन शाह अफरीदी। अब वो खिलाड़ी चोट के कारण बाहर हो गया है, तो ऐसे में माना जा रहा है कि भारत के लिए राहत की बात है। हालांकि आपको बता दें कि शाहीन शाह अफरीदी को 4 से 6 हफ्ते का आराम करने की सलाह दी गई है। दरअसल उन्हें चोट है और उनका टेस्ट किया गया। मेडिकल टीम ने जब उनका टेस्ट किया तो स्कैन रिपोर्ट में आया कि उन्हें 4 से 6 हफ्ते आराम की ज़रूरत है और मेडिकल टीम ने उन्हें आराम करने की सलाह दी है। साथ ही माना जा रहा है कि इंग्लैंड के खिलाफ जब सीरीज होगी पाकिस्तान के, तो तब भी शाहीन शाह अफरीदी पाकिस्तान की टीम में शामिल नहीं होंगे। इसके अलावा बड़ी और अच्छी खबर यह है कि Shaheen Shah Afridi T20 world cup तक का टीम के लिए फिट हो सकते हैं। बहरहाल ये तो उनकी आने वाली मेडिकल रिपोर्ट्स बताएंगी। लेकिन अब पाकिस्तान की क्रिकेट टीम में इस बात की चर्चा शुरू हो चुकी है कि शाहीन शाह अफरीदी नहीं तो कौन खिलाड़ी होगा जो पाकिस्तान की टीम में उनको रिप्लेस करेगा, उनके बदले टीम के साथ जाएगा यूएई दुबई एशिया कप खेलने के लिए। तो बड़ी खबर जो है उसके मुताबिक आपको बता दें कि पाकिस्तान क्रिकेट जल्द ही ऐलान कर सकता है और शाहीन शाह अफरीदी के बदले तेज गेंदबाज हसन अली को शामिल कर सकता है। हसन अली टीम के अंदर शामिल हो सकते हैं और वो पाकिस्तान के साथ एशिया कप खेलने के लिए जा सकते हैं। बहरहाल आपको बता दें कि हसन अली को एशिया कप स्क्वाड के अंदर शामिल नहीं किया गया था, क्योंकि हसन अली इस वक्त आउट ऑफ फॉर्म चल रहे हैं, लगातार उनकी फॉर्म जो है वो ख़राब चल रही है और इस वजह से उन्हें एशिया कप में शामिल नहीं किया गया था। लेकिन अब ये खबर है कि हसन अली टीम के साथ जुड़ सकते हैं क्योंकि शाहीन शाह अफरीदी टीम से बाहर हो गए हैं। बहरहाल हसन अली की बात करें, जब वह टीम के अंदर शामिल नहीं हुए, उन्होंने तब क्या कुछ कहा था उसके बारे में अगर आपको जानकारी दें तो हसन अली ने टीम में शामिल ना होने पर कहा था कि मैं निराश हूं क्योंकि मैं इस वक्त आउट ऑफ फॉर्म चल रहा हूं। मेरा प्रदर्शन हालिया सीरीज के अंदर हालिया मैचेस के अंदर खराब चल रहा है, लेकिन मैं लगातार अपने ऊपर मेहनत कर रहा हूं। मैं मानसिक और शारीरिक रूप से फिटनेस की ओर ध्यान दे रहा हूं और मैं उम्मीद करता हूं कि जल्द ही मैं टीम के साथ जुड़कर मुकाबले खेलते हुए नजर आऊंगा। और अब यह सपना हसन अली का सच हो सकता है और हसन अली शायद भारत के खिलाफ एशिया कप में पाकिस्तान की टीम से खेलते हुए नजर आ सकते हैं। बहरहाल क्या कुछ आपकी राय है इसको लेकर कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही आप शाहीन शाह अफरीदी के Replacement के तौर पर किस खिलाड़ी को देखते हैं हमें जरूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और स्पोर्ट्स की तमाम अपडेट के लिए देखते रहिए वन इंडिया। नमस्कार।